यह आपके खुबसूरती का राज क्या है तो शालू जी का कहना है कि फ्यारं लबली का कमाल है मुझे तो पता है अंसर एक बार इनको भी मुझे नहीं पता है आप सोचो सब्सक्राइब निकलते तो वही सफेद फिर से उसमे सवारी चड़ जाती है और नमस्कार आप सब कैसे हैं और विसली आप सब अच्छे ही होंगे मैं जूही दुवेदी उत्तम केवड चैनल से और आज का हमारा एपिसोड है दिमाग की बत्ती जलाओ तो आईए आज हम दिमाग की बत्ती जलाते हैं कैसे हो आप अच्छी हूं नाम आपका शालू तिवारी तो आज हम शालू ज तो सवाल हैmayın कि कहना है की टूम्यरा कुछ सवाल है आप से अप रेडीव हो जी जी आपके दिमाख में क्या चल रहा है वैसे कि मैं क्या पूछ सकती हो क्या सबाल होंगे आं कुछ भी पोझेगा सदने में भी टुच्छ यार में पूछ तो तयार हो यह जर वोप अबी और यही सवाल मेरा आप लोगों से भी है अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताए जो छीज दूप में नहीं सूपती जो चीज थोड़ा सूच जाती है आप से रिलेटिव हो सकती है मुझसे रिलेटिड पसीना पसीना कन फॉमम है दोस्तों आप सब क्या लगता है क्या हो सकता है मुझे तो पसी नहीं लग रहा है क्लियर है? शौर हो आप? हाँ हाँ मैं शौर है बिल्कुल सही जवाब है कि पसीना आचल पटेल तो आचल जी और शालू जी से मिलके एक बहुत ही जोरदार सवाल पूछते है जो हमारे घरेलू घरेलू से भी कनेक्ट है ठीक है? तो हम तीसरे सवाल के और चलते है काला घोडा सफेद सवारी एक उत्रे दूसरे की बारी तो सोचने वाली बात है बताईए मुझे तो पता है अंसर एक बार इनको भी मुझे नहीं पता है सोचो सोचो क्या हो सकता है मतलब काला घोडा समझने की बात है काला घोडा सफेद सवारी एक उत्रा दूसरे की बारी क्या बस बस और सोचो और सोचो क्या हो सकता है आप बताओ मैं तवर फिर जो हम रोटी सेखते हैं शौर हो आप आपको क्या लगता है शौर है शालू जी और अगर आप लोग नए है तो प्लीज स्सक्राइब करना मत भूलेगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा एक और चीज़, सालू जी, क्या मैं आपकी ये वीडियो अपने इस चैनल उत्तम केवट के चैनल में डाल सकती हूँ? आपको कोई दिकत तो नहीं है? आशल जी, आपको? नो, नो प्राब्लम